raabe's test. So अगर आप नए हैं और चाहते हैं मुझे कन्वर्जेंस और डाइवर्जेंस ऑफ infinite series अच्छे से आ जाए और सीक्वेंस ऑफ रियल नंबर्स वाला चैप्टर अच्छे से आ जाए, तो जाइए प्लेलिस्ट को देखिए और सारे वीडियोस को देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप बीएससी आसानी से निकाल लें। और बीएससी के मैथमेटिक्स, ये मेरा प्रॉमिस है, मैं बहुत ही ईजी बना दूंगा बीएससी मैथमेटिक्स। बस आप लोग कंटिन्यूसली वीडियोस को देखते रहिए। ओके, सो वीडियो को बीच में स्किप मत किया करिए। अगर आपको, अ, कोई दिक्कत हो तो आप फास्ट फॉरवर्ड कर सकते हैं वीडियो को। ओके, वैसे मैं इतना तेज़ बोलता हूँ कि फास्ट फॉरवर्ड करने की ज़रूरत नहीं है। So test the convergence of series, हमारे पास सीरीज़ दी हुई है, ये देखिए, इस सीरीज़ को ध्यान से देखिए। मैंने आपको बहुत सारे वीडियोस में बताया कि कैच द पैटर्न, पैटर्न को कैच करने की कोशिश कीजिए, तभी आप ये क्वेश्चंस को कर पाएंगे। अब ऐसा है, ऐसा भी नहीं कह रहा हूँ मैं कि जो पैटर्न को कैच नहीं कर पाएगा क्वेश्चन नहीं कर पाएगा, ठीक है। हालांकि कुछ केसेस में पैटर्न कैच करने की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन ज़्यादातर केसेस में 80% केसेस में हमें पैटर्न कैच करने की ज़रूरत पड़ती है। So U N is equals to one three five two n minus one up to this, neglecting the first term. First term हमने नेग्लेक्ट कर दिया है, ठीक है, समझिएगा समझिएगा। U N is equals to इतना आ गया हमारा, यू एन प्लस वन, जहाँ जहाँ एन है वहाँ वहाँ एन प्लस वन वन रख देंगे, ठीक। सो अपॉन रेशियो निकाल लेंगे, U N upon U N plus one, तो कुछ ऐसा आ जाएगा, ठीक है। रेशियो निकालने के लिए देखिए क्या करना है हमें, हमें क्या करना होता है रेशियो निकालने के लिए, हम पहले यू एन रखेंगे, ठीक है, मल्टीप्लाई में डॉट का मतलब मल्टीप्लाई। ये जो हमारा यू एन प्लस वन आया है इसमें डिनोमिनेटर ऊपर करके रखिए, ठीक है, और न्यूमरेटर नीचे करके रखिए, ठीक है, बस ऐसे ही करना होता है। अब ये सॉल्व करने के बाद आपको दिख रहा होगा यहाँ से ये one three five two n minus one तक, यहाँ भी देखिए one three five two n minus one तक ये कैंसिल हो जाएंगे आपस में, टू फोर सिक्स ये इधर कैंसिल हो जाएगा, बचेगा जो अल्टीमेटली हमारे पास वो ये बचेगा वन अपॉन एक्स स्क्वायर। यहाँ भी हम यहाँ से एन को निकालेंगे, यहाँ से एन निकालेंगे, यहाँ से एन निकालेंगे, यहाँ से एन निकालेंगे, ऊपर एन स्क्वायर नीचे एन स्क्वायर कैंसिल हो गया। अब एन गोज टू इन्फिनिटी लगा देंगे, हमें पता है, तो ये क्या हो गया, ये टू टू, तो समझिएगा, देखिए ध्यान से, एन गोज टू इन्फिनिटी जैसे ही लगाएंगे हम क्या होगा, आ, शायद मुझसे गलती हो गई यहाँ पे, यहाँ पे हम्म ठीक है, यहाँ पे एन नहीं होगा, ठीक है। सो हमारे पास जहाँ जहाँ एन है वहाँ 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 हम क्या रखेंगे, इन्फिनिटी, इन्फिनिटी जैसे ही रखेंगे जहाँ जहाँ। ओके, सो मैंने यहाँ इसको काट दिया है। ये बेसिकली इसलिए काट दिया क्योंकि कहीं कहीं मैंने एन कॉमन लेके जो आगे का स्टेप होता है वो लिखा है, और कहीं कहीं ऊपर वाला आगे वाला स्टेप लिखा, नीचे वाला पीछे ही वाला स्टेप रह गया है, ठीक है। वो आप बाद में समझेंगे क्या कि मैं क्या बोल रहा हूँ, समझिए। हमने यहाँ से अब, अब इसको मत देखिए, इसको देखिए, ठीक है, इसको देखिए। यहाँ से हमने ऊपर और नीचे दोनों तरफ से एन एन कॉमन लिया, ऊपर एन स्क्वायर होगा, नीचे एन स्क्वायर होगा, एन स्क्वायर एन स्क्वायर ऊपर नीचे कैंसिल, बचेगा अल्टीमेटली हमारे पास ये, ठीक है। एन गोज टू इन्फिनिटी लगाएंगे तो ये सब वन हो जाएंगे। देखिए ये टू यहाँ, यहाँ टू बचेगा, यहाँ टू बचेगा, यहाँ टू बचेगा और यहाँ टू बचेगा, दोनों टू टू मल्टीप्लाई करके फोर बनाएंगे, फिर इधर ही फोर बनाएंगे, फोर पॉइंट फोर वन हो जाएगा, वन पॉइंट एक्स स्क्वायर बचेगा अल्टीमेटली हमारे पास, ठीक है।
Now by ratio test one upon x square हमारे पास अगर ग्रेटर देन वन आता है समेशन यू एन कन्वर्जेंट हो जाएगा, अगर लेस देन वन आता है, ठीक है, और समेशन यू एन कन्वर्जेंट हो जाएगा अगर if x less than one then divergent, ठीक है। अगर समझिएगा summation u n is convergent, that is summation u n is convergent if x less than one, अगर एक्स लेस देन वन आया, और divergent when x greater than one आया, समझिए। बट व्हेन अगर एक्स इक्वल टू वन हो गया रेशियो टेस्ट फेल हो जाएगा, ठीक है। हम शायद आगे भी प्रोसीड करेंगे, यस यस, ठीक है। सो अगर एक्स इक्वल टू वन आ गया हमारे पास, यानी वन अपॉन वन यानी वन आ गया अल्टीमेटली, तो रेशियो टेस्ट फेल हो जाएगा। तो हम प्रोसीड करेंगे raabe's test की तरफ। raabe's test में हम क्या करते हैं, एक्स इक्वल टू वन डालेंगे, कहाँ पे, इसी में, ठीक है, इसी में एक्स इक्वल टू वन डालेंगे हम, तो वन अपॉन वन, ठीक है, ये तो गायब हो जाएगा, एक्स तो गायब हो जाएगा, बचेगा क्या अल्टीमेटली हमारे पास ये, ठीक है। ये चीज़ कहाँ से बचा हमारे पास, बस यही, इसको मैंने मल्टीप्लाई कर दिया है दोनों ब्रैकेट, ठीक है, और एक्स या वन तो है ही है, समझ रहे हैं। मल्टीप्लाई करने के बाद कुछ ऐसा दिखेगा हमें, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, माइनस वन करके एन से मल्टीप्लाई करेंगे, ये मेथड होता है। ऐसा कुछ बनाने, ऐसा बनाने के बाद हमारे पास कुछ ऐसा बनेगा, ठीक है। पहले माइनस वन करते हैं दोनों साइड, फिर एन से मल्टीप्लाई करते हैं दोनों साइड, समझिए। So n goes to infinity लगाएंगे इस चीज़ पे, तो आंसर आएगा हमारा सिक्स बाई फोर, जो कि ग्रेटर देन वन है। Raabe's test summation u n is convergent. अब raabe's test के थ्रू हमारा समेशन यू एन कन्वर्जेंट हो गया, ठीक है, ध्यान रखिएगा कंपैरिजन टेस्ट से नहीं, raabe's test के थ्रू समेशन यू एन कन्वर्जेंट हो गया at x equal to one, ठीक है। Hence if x square less than और equal to one summation u n is convergent and x square greater than one तो समेशन यू एन डाइवर्जेंट हो जाएगा। So thank you for watching this video, make sure like the video and hit the subscribe button for watching more videos and stay tuned with us.